हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel विद्या महासागर पे। आज हम पढ़ेंगे या फिर जानेंगे highest paid cricketers in the world के बारे में कि किस खिलाड़ी यानी किस क्रिकेटर को कितने रुपए दिए जाते हैं, उनकी सैलरी कितनी है, एनुअल सैलरी वो कितने रुपए कमाते हैं साल भर में। ये एक इंटरेस्टिंग टॉपिक हो सकता है, तो हमने कुछ नया करने की कोशिश की है, तो प्लीज़ हमें सपोर्ट कीजिए और हमारे वीडियोज़ को शेयर कीजिए। जो क्रिकेट लवर्स हैं या फिर कोई भी हैं उन्हें आप शेयर कीजिए। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। हम बात करेंगे top ten highest paid cricketers की, ठीक है। तो सबसे पहले टेंथ नंबर पे आते हैं युवराज सिंह। युवराज सिंह को आप सभी जानते होंगे, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है ये, ठीक है। तो युवराज सिंह जो है एक इंडियन क्रिकेट, इन्होंने हाल ही में संन्यास ले लिया है इंटरनेशनल क्रिकेट से। अब ये सिर्फ जो डोमेस्टिक क्रिकेट डोमेस्टिक क्रिकेट होते हैं या तो फिर वाले क्रिकेट होते हैं जैसे आईपीएल होते हैं, बी बिग बैश लीग होते हैं, इस टाइप के, के जो लीग्स होते हैं इनको आप वो खेल सकते हैं, ठीक है। अभी इनकी उम्र उनचालीस ईयर उनचालीस ईयर्स है, यानी कि थर्टी नाइन ईयर्स है, ठीक है। और दस जून दो हज़ार उन्नीस को इन्होंने संन्यास लिया था। और इनकी जो स्पाउस हैं वो हैं, यानी कि वाइफ हैं, वो हैं हेजल कीच, जिनकी शादी दो हज़ार सोलह में हुई थी। और जो हाईएस्ट इनकी जो इनकम है वो टोटल है 3.5 मिलियन डॉलर, यानी कि 23 करोड़ 23.75 करोड़, यानी कि एनुअली इतना रुपया ये कमाते हैं, ठीक है। ये एस्टिमेटेड होगा, ठीक है। अब ये रियल कितना कमाते हैं ये युवराज पाजी ही जान सकते हैं, ठीक हो गया। और ये इंडिया टीम के लिए खेले और हाल ही में ये आईपीएल में मुंबई इंडियंस के लिए खेलते हैं, ठीक है दोस्तों। आप जानते ही हैं कि युवराज सिंह कितने फेमस बैट्समैन हैं, तो इनके बारे में कुछ चीज़ें जान लेते हैं। तो ये thirty year old, thirty eight year old हैं वैसे भी, ठीक है। इन्होंने 2002 में अपना टेस्ट डेब्यू डेब्यू किया था इंडियन टीम में, और इनको ये सबसे ज़्यादा फेमस कब हुए जब इन्होंने छः बॉल में छः छक्के मारे, ठीक है। यानी कि आपको 2007 का वर्ल्ड कप होगा, ठीक है, या वर्ल्ड कप याद होगा, स्टुअर्ट ब्रॉड की छः बॉलों में छः छक्के मारे थे इन्होंने, ठीक। और तो फिर इन्होंने 2011 वर्ल्ड कप में भी बहुत अहम भूमिका निभाई थी, उसके साथ साथ 2007 वर्ल्ड कप में भी बहुत ही अहम भूमिका निभाई थी, और इसके साथ उन्होंने नौ जून दो हज़ार उन्नीस को संन्यास ले लिया था, ठीक है। तो इन्होंने बहुत से आईपीएल टीम के लिए खेला हुआ है, ठीक है। किंग्स इलेवन पंजाब के लिए खेलते थे कभी, फिर मुंबई इंडियंस के लिए खेलते हैं आजकल, और इन्होंने आरसीबी के लिए भी खेला हुआ है, ठीक हो गया। ये चीज़ें थी जो आप युवराज सिंह जी के बारे में जान सकते थे। और बढ़ते हैं नाइन्थ नंबर की ओर। अब बात करेंगे हम नाइन्थ नंबर की। हम जो ये क्रिकेट पेड CRICKETERS की बात कर रहे हैं, ये ऑल ओवर द वर्ल्ड बात करेंगे कि किस किस देश में जो जो क्रिकेटर खेलते हैं उनके बारे में। तो नाइन्थ नंबर पे आते हैं माइकल क्लार्क। माइकल क्लार्क आप जानते ही हैं, ये ऑस्ट्रेलिया के कैप्टन थे। आजकल इन्होंने संन्यास ले लिया। संन्यास कब लिया इन्होंने? इन्होंने 2015 में संन्यास लिया था। 2015 वर्ल्ड कप जब ये जीते थे, ऑस्ट्रेलिया को फिफ्थ वर्ल्ड कप इन्होंने जिताया था, ठीक है। और इनकी जो नेट इनकम है वो है 3.9 मिलियन डॉलर, यानी कि इंडिया के रुपीस में देखें तो 26 यानी कि 26.46 करोड़ ये कमाते हैं हर साल, ठीक है।
और माइकल क्लार्क के बारे में ये जानने की बात है कि इन्होंने 2015 के बाद क्या है, संन्यास ले लिया था, ये तो आप अभी जानते हैं, मैंने आपको बताया था, ठीक है। और इन्होंने पुणे वॉरियर्स के लिए खेला हुआ है, जो इंडिया की आईपीएल टीम थी पहले, जो आजकल नहीं है, और सिडनी थंडर, ये बिग बैश लीग है, उसके लिए ये खेलते हैं, ठीक हो गया। और इसके साथ साथ ये कॉमेंट्री करते हैं, जिसकी वजह से इनकी जो इनकम है वो इतनी है, ठीक है। कॉमेंट्री करते हैं क्रिकेटर में अलग अलग कंट्री में जाके अलग अलग लीग्स में जाके वहाँ कॉमेंट्री करते हैं। अब बारी आती है एट्थ नंबर की। एट्थ नंबर पे है हमारे गौतम गंभीर सर। गौतम गंभीर सर की जो एनुअल टोटल इनकम है वो है 4.79 मिलियन डॉलर, यानी कि 32.50 करोड़, ठीक है। ये इंडिया और दिल्ली कैपिटल्स के लिए खेले, खेलते थे हाल ही में, और दिल्ली कैपिटल्स से पहले केकेआर के कैप्टन थे और उन्होंने दो ट्रॉफी, यानी कि दो आईपीएल ट्रॉफी जिताई थी केकेआर को, ठीक है। आजकल ये क्या है, भारतीय जनता पार्टी के एक मेंबर हैं, ठीक हो गया। और इन्होंने जो इनका जो करियर था वो 2019 में या फिर कुछ उससे पहले ही इन्होंने उससे संन्यास ले लिया है क्रिकेट से, ठीक हो गया। और 2011 वर्ल्ड कप के फाइनल में इन्होंने 97 रन बनाए थे, जिसकी वजह से इंडिया को जीत मिली थी। और इनके संन्यास की बात करें तो इन्होंने 3 दिसंबर 2018 यानी कि थर्ड दिसंबर 2018 को इन्होंने संन्यास लिया था हर फॉर्म ऑफ क्रिकेट से, यानी कि टी ट्वेंटी हो गया, टेस्ट हो गया और वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट हो गया, उन सबसे इन्होंने संन्यास ले लिया था। अब सेवन्थ नंबर पे आते हैं शेन वॉटसन। शेन वॉटसन को आप जानते होंगे, ये भी ऑस्ट्रेलिया के फॉर्मर क्रिकेटर हैं, इन्होंने भी संन्यास लिया, लेकिन ये अभी आईपीएल खेलते हैं और बिग बैश लीग खेलते हैं। आईपीएल में ये चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से खेलते हैं। इन्होंने पिछले साल ही उसे भी इन्होंने संन्यास ले लिया है। अब ये सिर्फ कोच, एज अ कोच काम करेंगे, ठीक हो गया। और इन्होंने 2020 में ही संन्यास लिया है हर फॉर्म ऑफ क्रिकेट से, यानी कि हर जगह से इन्होंने संन्यास ले लिया है, ठीक हो गया। और जो इनकी जो नेटवर्थ है वो है 5.5 मिलियन डॉलर, यानी कि 37.32 करोड़ इनकी क्या है, एनुअल इनकम है। जो शेन वॉटसन है वो बहुत सारी आईपीएल लीग्स, जैसे जैसे आईपीएल एक लीग है उस तरीके से पीसीएल होती है, पाकिस्तान सुपर लीग, कुछ लोग जानते होंगे तो अगर उसके बारे में, तो वो भी होती है। और बिग बैश लीग तो सभी जानते हैं, जैसे आईपीएल जितना फेमस है उतना ही बिग बैश लीग भी फेमस है ऑस्ट्रेलिया में। तो आईपीएल तो ऑल ओवर द वर्ल्ड है, बिग बैश लीग ज़्यादातर ऑस्ट्रेलिया में ही फेमस है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, तो इन, इन सभी में ये खेलते हैं और यहीं से इनकी जो मेन इनकम है वो यहीं से होती है क्रिकेट से, ठीक है। अगले नंबर पे आते हैं शाहिद अफरीदी। शाहिद अफरीदी 1 मार्च 1977 को इनका जन्म हुआ था, ठीक है। और इनकी जो नेटवर्थ है वो है 5.8 मिलियन, नेटवर्थ नहीं है इनकी, ये इनकी जो एनुअल इनकम है वो है 5.8 मिलियन डॉलर, यानी कि 39.36 करोड़। ये पाकिस्तान और ढाका डायनामाइट्स के लिए खेल चुके हैं या फिर खेलते हैं। पाकिस्तान से तो, पाकिस्तान क्रिकेट से तो इन्होंने संन्यास ले लिया है, ठीक है।
और इन्होंने जो अपने संन्यास लेने की जो खबर है, वो इन्होंने थर्टी फ़र्स्ट मई 2018 को सुनाई थी। फिफ्थ नंबर पे आते हैं हमारे वीरेंद्र सहवाग पाजी, वीरू पाजी इनको कहते हैं, ठीक है? और ये देख ही सकते हैं कितने फनी हैं और बहुत ही हार्ड हिटर कहते थे इनको। ये कभी भी पहले जो रन था वो ज़्यादातर सिंगल लेके नहीं करते थे, ज़्यादातर चौके या छक्के से ही अपनी इनिंग को स्टार्ट करते थे, ठीक है? तो आप सभी जिन्होंने इनको देखा होगा तो ये बहुत ही ताबड़तोड़ बल्लेबाज थे, आप जानते ही होंगे इनको, ठीक है? और जो इनकी जो टोटल इनकम है ट्वेंटी ट्वेंटी की वो है six point one million dollar यानी कि forty one point three nine crore ठीक है? और ये इंडिया और डायमंड्स इलेवन के लिए खेलते हैं। Diamonds eleven world cricket league होती है, जिसमें हर हर अलग अलग देशों के लोग मतलब क्रिकेटर आते हैं, जो फॉर्मर क्रिकेटर हैं, फ़ेमस क्रिकेटर वो आते हैं और इसमें वो लोग खेलते हैं और खाई, खेलते खाई के लिए charity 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 cricket league होती है, ठीक है वो। तो कोई भी मैच जीतते हैं और जितना भी पैसा जो आता है वो किसी ना किसी चैरिटी में चले जाता है, ठीक है। तो आप इनको जान सकते हैं और ये बहुत ही एग्रेसिव बल्लेबाज थे और इन्होंने इंडियन साइड को 2001 में ज्वाइन किया था, ठीक है। और जो सहवाग हैं वो best hard hitters in cricket इनको देख ही सकते हैं आप यहाँ पर प्रोनाउंस करते हैं, ठीक है। और इन्होंने किंग्स इलेवन पंजाब के लिए लास्ट साल कोचिंग करी थी। कोच एज अ कोच इन्होंने किंग्स इलेवन पंजाब में सर्व किया था, ठीक है। और इन्होंने सहवाग इंटरनेशनल स्कूल भी खोला है 2011 में। तो ये बातें थी जो उनको आप, आप उनके बारे में जान सकते हैं। अब फोर्थ नंबर पे आते हैं A B de Villiers, South Africa के सबसे ज़्यादा पसंदीदा खिलाड़ी इंडिया में, ठीक है। एबी डिविलियर्स इन्हें मिस्टर 360 डिग्री भी कहा जाता है। ये साउथ अफ्रीका के लिए खेलते थे, अब इन्होंने रिटायरमेंट ले ली है और ये रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के लिए खेलते हैं अभी आरसीबी के लिए, ठीक है। इन्हें मिस्टर 360 कहते हैं और इनकी जो नेट इनकम है वो है 6.4 मिलियन डॉलर, यानी कि इंडिया के में कैलकुलेट करें तो 43.43 करोड़ ये कमाते हैं, ठीक है। और जो इन्होंने इनकी जो जन्म हुआ था वो हुआ था सत्रह फरवरी उन्नीस सौ चौरासी को इनका जन्म हुआ था, ठीक है। कि ये बहुत ही हाई पेड क्रिकेटर हैं और बहुत ही लविंग क्रिकेटर हैं इंडिया में, ठीक है। साउथ अफ्रीकन जितने भी प्लेयर्स हैं, कितने जितने भी फॉरेन CRICKETERS हैं, उन्हें इंडिया में खूब सारा प्यार मिलता है और खूब सारा सपोर्ट भी मिलता है, ठीक है। चाहे वो आईपीएल खेलें या फिर चाहे वो अपने इंटरनेशनल मैचेस के लिए ही क्यों ना आते हो इंडिया में। और एक बात और याद रखने की है कि एबी डिविलियर्स के नाम फास्टेस्ट सेंचुरी का रिकॉर्ड है, ठीक है। फास्टेस्ट सेंचुरी का रिकॉर्ड किसके पास है? एबी डिविलियर्स के पास। अब जो थर्ड नंबर पे प्लेयर हैं वो हैं क्रिस गेल, इन्हें भी आप सबसे जानते हैं, ये सिक्सर किंग कहा जाता है इन्हें, ठीक है। और आईपीएल में ये अभी तो किंग्स इलेवन पंजाब के लिए खेलते हैं और वेस्ट इंडीज के लिए खेलते हैं ये इंटरनेशनल क्रिकेट। वेस्ट इंडीज एक कंट्री नहीं है, वेस्ट इंडीज एक ग्रुप्स ऑफ आइसलैंड का समूह है, अगर किसी को पता नहीं है तो ग्रुप ऑफ आइसलैंड का समूह है वेस्ट इंडीज, ठीक है। तो वहाँ से अलग अलग आइलैंड से लोग आते हैं और वहाँ सब वेस्ट इंडीज नाम की एक टीम बनाते हैं, ठीक है, वेस्ट इंडीज नाम से खेलते हैं, ठीक है। और जो गेल है उन्होंने टेस्ट साइड को कैप्टन किया था 2007 से 2010 में, ठीक है। अभी तो इन्होंने खेलते ही हैं ये, ठीक। और ज़्यादातर ये खेलते हैं अभी आईपीएल या फिर लीग्स खेलते हैं ये ज़्यादातर।
और जो गेल हैं, यानी कि क्रिस गेल हैं, ये सिर्फ़ एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने टी ट्वेंटी गेम में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में या फिर इंटरनेशनल बोले चाहे सारे डोमेस्टिक लीग्स को मिला के दस हज़ार रन पूरे कर लिए ठीक है? एकमात्र ऐसे प्लेयर है। और जो यूनिवर्स बॉस के नाम से इन्हें जाना जाता है तो इनके बारे में कुछ खास बातें। 2007 में इन्होंने पहली टी ट्वेंटी सेंचुरी मारी थी, फ़र्स्ट, पहले पहले बने थे, ठीक है ये। और 2010 में brings up second test triple century, और 2010 में इन्होंने अपनी टेस्ट ट्रिपल सेंचुरी मारी थी, ठीक है, सेकंड वो भी। और 2013 में इन्होंने पुणे वॉरियर्स के खिलाफ जो अब नहीं है, ये फ्रेंचाइजी आईपीएल में खेलती है तो इन्होंने आरसीबी से खेलते हुए एक रन बना दिए थे, ठीक है। और 2015 में इन्होंने पहले ऐसे क्रिकेटर बने जिन्होंने वर्ल्ड कप में एक डबल सेंचुरी मारी, ठीक है। और 2017 में इन्होंने टी ट्वेंटी क्रिकेट में दस हज़ार रन पूरे किए, अभी आप जानते ही हैं। और इन्होंने 2019 में पहले ऐसे बैट्समैन बने जिन्होंने आईपीएल में 300 छक्के मारे हैं, ठीक है। तो इसके लिए ये बहुत ही ज़्यादा फ़ेमस है। अगले में आते हैं हमारे एम एस धोनी, जिन्हें कैप्टन कूल भी कहते हैं लोग, ठीक है। और इन्होंने हाल ही में रिटायरमेंट ली है 2020 में 15 अगस्त को रिटायरमेंट ली है इन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से। अभी ये चेन्नई सुपर किंग्स के लिए खेलते हैं, ठीक है। और जो इनकी टोटल इनकम है वो है 21.7 मिलियन, यानी कि 147.26 करोड़, ठीक है। और इनका जन्म हुआ था 7 जुलाई 1981 को, ठीक हो गया। और ये बहुत ही इन्होंने इंडिया टेस्ट टीम को 2008 से लेकर 2014 तक कैप्टनसी करी है और लिमिटेड ओवर्स गेम यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी गेम्स और वनडे क्रिकेट गेम्स को के लिए इन्होंने 2007 से लेकर 2017 तक इंडिया में कैप्टनसी करी है। और ये बहुत ही सफल कैप्टन माने जाते हैं और ये विश्व के एकमात्र ऐसे कैप्टन हैं जिन्होंने ICC T twenty world cup, ICC champions trophy और ICC world cup, ODI world cup को जीता है, ठीक है। और एम एस धोनी जो है वो कैप्टन कूल के नाम से तो जान, जाना ही जाते हैं और इन्हें फिनिशर, बेस्ट फिनिशर भी कहा जाता है पूरे वर्ल्ड में इन्हें क्रिकेटर, ठीक है। तो इन्होंने आपको जानते होंगे 2011 का जो वर्ल्ड कप था, इंडिया ने महेंद्र सिंह धोनी ने ही लास्ट बॉल में छक्का मार के इंडिया को वर्ल्ड कप जिताया था अट्ठाईस सालों बाद, ठीक है। अगले में आते हैं भैया हमारे विराट कोहली। इन्हें किंग कोहली कहें, रन मशीन कोहली कहें, एग्रेसिव कैप्टन कहें, यानी कि किसी भी नाम से बुलाएँ इन्हें, इनकी तारीफ रुके नहीं रुकती। इतने ज़्यादा फेमस सेलिब्रिटी भी हैं, उतने ही ज़्यादा अच्छे क्रिकेटर हैं, एथलीट हैं और एक ये बहुत ही अच्छे कैप्टन भी हैं, ठीक है। जो इंडिया टीम्स के जो यंगस्टर हैं उन्हें मोटिवेट करते हैं अपने, ये ऐसे नहीं कि उन्हें बस समझाते हैं, ये पहले वो चीज़ें खुद करते हैं फिर उन्हें अपने थ्रू उन्हें मोटिवेट करते हैं, ठीक है। और इनकी जो टोटल इनकम है वो 162.87 करोड़ है। ये इंडिया और आरसीबी के लिए खेलते हैं, आरसीबी के बहुत ही अच्छे कैप्टन हैं ये, ठीक है, और सफल कप्तान में है। और जो इनके जो विराट कोहली एक इंडियन क्रिकेटर आप सभी जानते हैं, राइट हैंडेड क्रिकेटर हैं, ठीक है। और ये बहुत ही एग्रेसिव बैट्समैन है और इन्होंने बहुत सारे माइलस्टोन्स अचीव किए हैं और बहुत सारे रिकॉर्ड तोड़े हैं जिन्हें शायद ही कोई क्रिकेटर भविष्य में तोड़ सकेगा, ठीक है।
और हाल ही हाल ही में विराट कोहली ने इंस्टाग्राम में 125 मिलियन फॉलोअर्स को क्रॉस कर लिया, ठीक है। और आप जानते ही हैं कि ये इंडिया में एकमात्र ऐसे सेलिब्रिटी हैं या फिर एक एकमात्र ऐसे क्रिकेटर या फिर एथलीट हैं जिन्होंने 100 मिलियन मार्क क्रॉस किया है, ठीक है, इंस्टाग्राम में, ठीक है। ये बहुत ही फेमस सेलिब्रिटी होने के साथ साथ बहुत ही फेमस क्रिकेटर, बहुत हार्ड वर्किंग पर्सन है, ठीक है। और विराट कोहली जी की ही कैप्टनसी में इंडिया वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के लिए क्वालिफाई करी हुई कर गई है और हाल ही अब कुछ ही दिनों में मैच होने वाले हैं, ये चार पाँच दिन बचे हुए हैं और विराट कोहली टीम इंडिया को लीड करेंगे इन इंग्लैंड, ठीक है। इंग्लैंड में वो होगा और न्यूजीलैंड के अगेंस्ट होगा वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप। तो I hope Virat Kohli ये ट्रॉफी जीत के लाएंगे इंडिया के लिए, ठीक है। जीत के तो पूरी टीम लाएगी, as a captain Virat Kohli से लेके आएंगे, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं हम, Kohli is the best contemporary test batsman in the world. Kohli जो है वो बेस्ट टेस्ट बैट्समैन है, आप कह सकते हैं इनके नाम पाँच या फिर छः छः डबल हंड्रेड्स हैं टेस्ट क्रिकेट में, ठीक है। और जो इनका जो 2016 से लेके 2018 तक यानी कि दो, दो साल में इन्होंने 25 मैचेस खेले, 25 टेस्ट मैच खेले, जिसमें इन्होंने 2960 रन बनाए, ठीक है। 75 की एवरेज है और 12 शतक बनाए, ठीक है। किंग कोहली भी कह सकते हैं इनको 72 सेंचुरी भी हो चुकी है इन्हें। अब इन्हें इनकी तारीफ कितनी भी कर लें वो कम ही है, ठीक है। इन्होंने जो योगदान दिया है इंडियन क्रिकेट को अपनी बैटिंग के थ्रू वो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा। तो बढ़ते हैं आगे, यहाँ पर आप बाकी चीज़ें इनके बारे में पढ़ सकते हैं, ठीक है। सो दोस्तों आज के लिए यही था। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्त के साथ, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और कोविड का समय चल रहा है तो दो गज की दूरी मास्क है जरूरी, मास्क पहनते रहिए और दो गज की दूरी बनाए रखें। तब तक के लिए thanks for watching, take care. आप सभी का देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। और ऐसे ही हमारी वीडियो को शेयर करते रहें अपने दोस्तों के साथ, ठीक है दोस्तों।